नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AjaySahuOnlineclasses पर। दोस्तों आज के क्लास में हम पदार्थ से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। ध्यान से आप लास्ट तक पूरा वीडियो देखिएगा। अगर आप प्रयोगशाला परिचारक और CGPSC, CGvyapam जैसे पैकेजेस खरीदना चाहते हैं तो अभी आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑफर है। अभी हमारे सभी कोर्सेज पर फ्लैट ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा और ये जो ऑफर है आज से शुरू हो गया है। इसके लिए आपको फ्लैट ट्वेंटी नामक ये जो कूपन कोड है वो जो भी कोर्स आप खरीदना चाहते हैं इस पर आपको अप्लाई करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर जाकर AjaySahuOnlineclasses सर्च करना है, हमारा मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आप सभी को बता दीजिएगा जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, हमारे सभी कोर्सेज पर आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। ये कूपन कोड आपको क्या करना है, जो भी कोर्स आपको लेना है उस पर अप्लाई करना है। तो शुरू करेंगे आज का क्लास। आज का जो पहला प्रश्न है वो है कि निम्नलिखित में से किसे विलयन भी कहा जाता है। तो थ्योरी मैंने आपको पढ़ाया था कि विलयन क्या होता है, विलेय और विलायक का जो घोल होता है उसको हम विलयन के नाम से जानते हैं। और विलयन एक तरीके का समांगी मिश्रण होता है, ठीक है। समांगी मिश्रण का मतलब वे मिश्रण जिसमें आप सामान्यतः विलेय और विलायक को अलग अलग नहीं देख पाते। जैसे जल में शक्कर को घोले, जल में नमक को घोले, तो आप घोलने के बाद अलग से नमक और शक्कर को देख नहीं पाएंगे, वो मिक्स दिखेगा, है ना। उसी तरीके के मिश्रण को हम समांगी मिश्रण कहते हैं। तो विलयन जो है एक तरीके का समांगी मिश्रण है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब अगला ऑप्शन है समांगी मिश्रण क्या है, तो ये सारे ऑप्शन देख के आप बताएंगे। तो जो आपका आयरन है ये आपका तत्व हो जाता है। चौबीस कैरेट सोना, सोना भी अगर यहाँ पे लिखा है चौबीस कैरेट, यहाँ पर कोई अशुद्धियाँ नहीं है, मतलब ये भी जो है आपका तत्व आ जाएगा। कांसा जो होता है वो एक तरीके का मिश्रण है, याद रखेंगे, और ऑक्सीजन भी है एक तरीके का तत्व ही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीजन लिखा है अलग से, अगर O two लिखता तो यहाँ पे यौगिक हो जाता है, लेकिन मिश्रण तो ये नहीं है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है कांसा, ये आपका सही जवाब आ जाएगा। कांसा जो है आपका तांबे और टीन का मिश्र धातु है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो का सही जवाब आ जाएगा कांसा। अगला है विषमांगी मिश्रण आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा है। तो शुद्ध जल, कंक्रीट, नमक का जल में विलयन या फिर चूना। तो शुद्ध जल जो है, शुद्ध जल क्या हो जाएगा, वो तो जल अगर आप देखेंगे तो जल का फॉर्मूला होता है एच टू ओ। तो यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो तत्व है, तो तत्व से मिलकर जो बनता है उसको हम क्या कहते हैं, यौगिक कहते हैं। तो शुद्ध जल तो आपका यौगिक आ जाएगा, ये ऑप्शन नहीं होगा। नमक का जल में विलयन जो है आपका क्या हो जाएगा, नमक क्या होता है, सोडियम क्लोराइड, है ना। अब जल में इसका विलयन करेंगे तो ये बन जाता है मिश्रण, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन भी नहीं आएगा। कंक्रीट क्या होता है, कंक्रीट होता है, आपने कंक्रीट जब रोड निर्माण होता है तो देखते ही होंगे, उसमें जो है सीमेंट, रेत, गिट्टी का जो मिक्सचर होता है उसी को हम कंक्रीट बोलते हैं, जो कि एक निर्माण सामग्री। तो यहाँ पे विषमांगी मिश्रण है। विषमांगी मिश्रण मतलब ऐसे मिश्रण जिसके घटकों को आप सामान्यतः आंखों से अलग अलग देख सकते हैं। तो कंक्रीट में आपको जो है देखेंगे गिट्टी अलग दिखेगा, रेत का जो चूरा है वो दिख जाएगा। तो यहाँ पे विषमांगी मिश्रण कंक्रीट सही जवाब आ जाएगा। अगला आपका ऑक्सीजन क्या है, तो ऑक्सीजन आपका तत्व हो जाता है अलग से, जैसे O2 दिखता आपको, O2 लिखा होता है, ये भी ऑक्सीजन ही है, लेकिन अगर यहाँ पे O2 लिखा होता तो O क्या है, दो जो आपका ऑक्सीजन है इससे बना है O2, है ना। तो ये आपका दो तत्व से मिलकर बना जो पदार्थ है उसको हम यौगिक कहते हैं, यौगिक आ जाता है, लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजन ही लिखा है, ठीक है, अलग से कोई क्लैरिफाई नहीं किया है, तो यहाँ पे ये तत्व का आप ऑप्शन ले सकते हैं। अगला है शक्कर क्या है? तो शक्कर का जो फॉर्मूला होता है शुगर का C six H twelve O six, ये शुगर का फॉर्मूला। यहाँ पे कार्बन है, हाइड्रोजन है और यहाँ पे ऑक्सीजन भी है। अब ये तत्व से मिलकर बना हुआ है, तो तत्व से जो मिलकर बनता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं यौगिक। टिंडल प्रभाव क्या प्रदर्शित करता है? तो हमने थ्योरी में पढ़ा था टिंडल प्रभाव क्या है। टिंडल प्रभाव एक तो आपका कोलाइड विलयन में ही होता है, ठीक है। और टिंडल प्रभाव पे हमने देखा था कि यदि कोई प्रकाश की किरण कोलाइड विलयन या फिर कोलाइडी आपका जो चाहे गैस हो, अगर कोलाइडी क्षेत्र में जाता है तो प्रकाश जो है प्रकीर्णित अर्थात बिखर जाता है। तो टिंडल प्रभाव क्या है? आपका कोलाइड से रिलेटेड है। और यहाँ पर टिंडल प्रभाव क्या प्रदर्शित करता है? नमक का पानी में विलयन। तो नमक का जो पानी में विलयन है वो आपका मिश्रण हो जाता है। स्टार्च विलयन जो है ये आपका कोलाइड विलयन है, इसलिए टिंडल प्रभाव यहाँ पर स्टार्च के विलयन में आपको दिखेगा, ठीक है। तो आप याद रखेंगे स्टार्च जो है कोलाइड विलयन होता है। और टिंडल प्रभाव हमको क्या बताता है कि अगर प्रकाश की जो किरण है या फिर प्रकाश जो है किसी भी कोलाइड माध्यम में जाता है तो प्रकाश जो है प्रकीर्णन उसका हो जाता है, अर्थात वो बिखर जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी है, इसका सही जवाब आ जाएगा। अगला है निम्न में से यौगिक नहीं है पूछ रहा है, है नहीं पूछ रहा है, नहीं है, ठीक है। तो हम देखते हैं, देखिए इसका सबका फॉर्मूला अगर आपको याद आ जाएगा तो आप बना देंगे एच टू ओ, ये तो यौगिक है, कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू, तो यहाँ पे हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, यहाँ पर आपका कार्बन है, ऑक्सीजन है, मतलब दो तत्व आपको जहाँ पे दिखेगा वो हो जाता है आपका यौगिक। कार्बन सिर्फ यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे नमक होता है एन ए सी एल, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, यौगिक हो जाएगा। यहाँ पे सिर्फ कार्बन है तो कार्बन जो है तत्व है ना कि यौगिक, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब आ जाएगा। अगला है ब्राउनियम गति क्या प्रदर्शित करता है? तो ब्राउनियम गति प्रदर्शित क्या करता है आपको बताना है, वास्तविक विलयन, कोलाइड विलयन, निलंबन या फिर धातु। तो ब्राउनियम गति को भी मैंने थ्योरी में आपको पढ़ाया था कि ब्राउनियम गति क्या होता है। अगर कोई कोलाइड का कण है तो ब्राउनियम गति के अनुसार जो कोलाइड के कण होते हैं इनकी जो गति है वो जिग जैग होती है ना। कोलाइड के जो कण है वो उसकी गति आड़ी तिरछी टेढ़ी में जो गति होती है उसको हम ब्राउनियम गति कहते हैं। तो जो ब्राउनियन गति है वो कोलाइड विलयन में आएगा, आपका ऑप्शन नंबर सही जवाब इसका बी आ जाएगा। अगला है रासायनिक क्रिया में भाग लेने वाला सूक्ष्मतम इकाई क्या कहलाता है? तो आ, कोई भी जो पदार्थ होता है उसका सूक्ष्मतम इकाई क्या होता है? परमाणु। और इसको कणाद ने बताया था, इसका सही जवाब आ जाएगा परमाणु। रासायनिक क्रिया में भाग लेने वाला सबसे सूक्ष्मतम इकाई, ठीक है। किसी भी पदार्थ का जो सबसे छोटा कण होता है उसको ही हम क्या कहते हैं? परमाणु कहते हैं। अगला है जल एक यौगिक है क्योंकि, अब जल का जो फॉर्मूला है वो एच टू ओ होता है, इसके हिसाब से अब ऑप्शन देखिए, यह रासायनिक साधनों द्वारा दो सरल पदार्थों में तोड़ा जा सकता है। इसको आप तोड़ेंगे तो आपको क्या मिलेगा? आपको दो सरल तत्व मिलेगा, हाइड्रोजन मिलेगा, ऑक्सीजन मिलेगा, ये सही जवाब नहीं होगा। या ठोस द्रव गैस तीनों अवस्था में पाया जाता है, तो ये भी सही जवाब नहीं है। इसमें हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन होता है, तो ये यौगिक क्यों है? इसमें रासायनिक बंधों से जुड़े हुए दो भिन्न तत्व होते हैं, ठीक है। तो ये इसका सही जवाब होगा, दो तत्व जो कि आपका रासायनिक बंधों से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये यौगिक है। और हमने क्या पढ़ा था यौगिक के बारे में, जब दो तत्व जुड़ जाता है एक दूसरे से तो वो जुड़ेगा कैसे? वो रासायनिक बंधों से ही जुड़ेगा। तो जब दो तत्व आपस में जुड़कर एक नया पदार्थ बनाता है, नया जो चीज़ बनाता है, उसको हम क्या कहते हैं? यौगिक कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही जवाब आ जाएगा।
अगला है निम्न का मिलान करेंगे आप, इसमें प्रक्रिया दिया हुआ है ए बी सी डी और यहाँ पे परिवर्तन दिया हुआ है कि जो परिवर्तन है उसको आपको बताना है क्या है। तो वाष्पन में क्या होता है, ऊर्ध्वपातन में क्या होता है, हिमीकरण में क्या होता है और पिघलना क्या होता है। इन सारी चीज़ों जब भी आपको जोड़ी मिलाओ देखेंगे क्वेश्चन, तो अगर उसमें सब नहीं पता होगा, एक दो भी पता होगा तो आप मिलाकर ऑप्शन से भी मिलाकर सही आंसर ले सकते हैं, ठीक है। तो वाष्पन क्या होता है, वाष्पन जो होता है आपका द्रव से गैस होता है, ठीक है। तो इसका तो सही यही हो जाएगा, द्रव से जब गैस बनता है अर्थात वाष्प बनता है उसी को हम वाष्पन बोलते हैं। ऊर्ध्वपातन देखिए, अगर ठोस जो है डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट हो जाता है, जैसे कपूर ठोस से सीधा गैस अवस्था में चल जाता है तो उसको हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। तो ऊर्ध्वपातन क्या हो जाएगा, ठोस से सीधा गैस हो जाएगा। अगला है हिमीकरण। हिमीकरण क्या होता है, जमना, बर्फ कैसे जमता है, द्रव से ठोस, तो ये हो जाएगा। और पिघलना क्या हो जाएगा, पिघलना ठोस से द्रव। तो एक, तीन और दो, चार, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो क्वेश्चन है वो है कि पायस एक कोलाइड है, तो इसमें आपको बताना है कि पायस क्या होता है। तो द्रव में द्रव के कोलाइड को हम पायस बोलते हैं, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। द्रव में द्रव, द्रव जो कोलाइड होता है उसको हम पायस बोलते हैं। पायस क्या होता है, पायस को इमल्शन भी कहा जाता है इंग्लिश में, दो या इससे अधिक अमिश्रणीय तरल पदार्थ, अमिश्रणीय मतलब कोलाइड वाला जो है आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये जो पायस है वो द्रव में द्रव कोलाइड है, जैसे कि दूध भी आपका एक तरीके का पायस ही है। अब आगे बढ़ेंगे। अगला जो क्वेश्चन है वो है आपका कि जो सूखी बर्फ है वो क्या चीज़ है। तो जो आपका ऑप्शन है द्रव नाइट्रोजन, बर्फ में क्यूब और बुरादा, बर्फ में क्यूब और नमक और ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है, ठीक है, जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है इसका फॉर्मूला भी सी ओ टू ही है, लेकिन जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है इसको हम सूखी बर्फ कहते हैं। ये जो है ज़्यादातर शीतलक के रूप में उपयोग किया जा, जाता है ना, तो याद रखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड के ठोस रूप का सामान्य नाम क्या है, शुष्क बर्फ है। इसे शुष्क बर्फ इसलिए कहते हैं क्योंकि यह पिघलकर तरल द्रव नहीं बनता है। शुष्क बर्फ ऊर्ध्वपातक होता है, अर्थात सीधा ये गैस में कन्वर्ट हो जाता है, जिसका अर्थ है कि यह अपने ठोस अवस्था से सीधे अपने गैसीय अवस्था में आ जाता है। तो ज़्यादातर शीतलक में ये उपयोग किया जाता है, याद रखेंगे। शुष्क बर्फ क्या है, कुछ नहीं, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किसका ऊर्ध्वपातन नहीं होता है। कपूर का तो ऊर्ध्वपातन हो जाता है, कपूर जो है ठोस रहता है, सीधे गैस के रूप में उड़ जाता है। नेफ्थलीन क्या है, जिसको हम डामर गोली कहते हैं ना, कपड़े वगैरह में रखते हैं, छोटा छोटा बॉल जैसे जैसे दिखता है वो आपका नेफ्थलीन है, तो ये इसका भी ऊर्ध्वपातन होता है, ये भी उड़ जाता है। अ, अमोनियम क्लोराइड का भी ऊर्ध्वपातन होता है। फिटकरी जो पानी में हम डालते हैं शुद्धिकरण के लिए, फिटकरी, उसका ऊर्ध्वपातन नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब आ जाएगा। एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि जैसे गंदा पानी है उसमें जो फिटकरी डालते हैं तो वो पानी को साफ किस प्रोसेस से करता है, तो उसको स्कंदन कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, आगे मैं आपको उसके बारे में बता दूंगा। स्कंदन से क्या हो जाता है, जो भी गंदे कण हो जाते हैं वो एक संयुक्त रूप से एक साथ इकट्ठा होकर नीचे जम जाता है, उसको स्कंदन कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भाप अंगार गैस किसका मिश्रण है? तो भाप अंगार जो गैस है वो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब आ जाएगा। भाप अंगार गैस को क्या कहा जाता है? वाटर गैस भी कहा जाता है। ये एक संश्लेषित गैस है जिसमें कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस शामिल होता है। तो इसका सूत्र क्या होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन। ये है आपका भाप अंगार गैस जो कि कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण होता है। अगला है, प्रकाश का बिखराव प्रकीर्णन किसमें होता है? तो हमने पढ़ा था कि कोलाइडी घोल में, ठीक है, जहां भी आपका कोलाइडी घोल रहेगा उसमें जब प्रकाश आएगा तो ये बिखर जाएगा, इसका प्रकीर्णन होता है। तो आप, आपका ऑप्शन नंबर ए सही जवाब आ जाएगा। अगला है, सही कथन का चयन करेंगे, तो सारे कथन हम पढ़ लेते हैं। मिश्रण सिर्फ समांगी होते, ये कथन नहीं, मिश्रण जो है समांगी भी होता है और विषमांगी भी होता है, ठीक है। तो ये कथन तो गलत हो गया। एक मिश्रण के घटक नियत अनुपात में उपस्थित होते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है। आप मिश्रण ऐसा कोई फिक्स नियत जरूरी नहीं, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो ये भी आपका ऑप्शन सही नहीं है। किसी मिश्रण के घटकों को पृथक नहीं किया जा सकता, ये भी ऑप्शन गलत है। साधारण भौतिक विधियों से आप मिश्रण के घटकों को पृथक कर सकते हैं, जैसे कि आप रेत मिला देंगे पानी में, ठीक है, अब इस रेत को छान कर साधारण भौतिक विधि से आप अलग कर दिए तो अलग किया जा सकता है, ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। एक मिश्रण के गुणधर्म उसके घटकों के समान ही होते हैं, ये सही है, ठीक है। ये जब अगर आप मिश्रण को देखेंगे और यौगिक में देखेंगे तो यही अंतर है कि मिश्रण में क्या होता है, जो उसके घटकों का गुणधर्म होता है, अर्थात ए और बी मिलके अगर मिश्रण बनेगा तो ए बी जो बनेगा ये क्या होगा, ए प्लस बी जो बनेगा वो क्या होगा, इसको मैंने शॉर्ट में ए बी लिख दिया, फिर आप सी भी लिख दो, जो पदार्थ बनेगा वो इसी के गुण को ही प्रदर्शित करेगा। जैसे कि जल में आप नमक डालेंगे तो नमक क्या रहेगा, नमकीन रहेगा, तो जो घोल रहेगा वो भी आपका नमकीन ही रहेगा। तो जो उसका घटक है, उसका गुणधर्म है, वो नया पदार्थ जो बनेगा तो भी क्या रहेगा, उसी तरीके से रहेगा। लेकिन जैसे अगर आप यौगिक में देखेंगे तो ए प्लस बी के बाद उसमें सीधे सी जो पदार्थ बनता है यौगिक में, है ना, तो दो तत्व से जब यौगिक मिलता है तो एक नया पदार्थ ही बनता है जो कि गुणधर्म इसका भिन्न होता है। जैसे कि आपका हाइड्रोजन और <clears throat> ऑक्सीजन मिलकर सीधा जल बन जाता है, तो हाइड्रोजन का गुणधर्म ऑक्सीजन का गुणधर्म अलग रहेगा, जल का गुणधर्म अलग रहेगा। तो यही चीज़ मिश्रण और यौगिक में अंतर रहता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब आ जाएगा। अगला है, वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता है क्या कहलाता है? वो भौतिक परिवर्तन कहलाता है। भौतिक परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता। अभी जस्ट मैंने आपको बताया, जो जैसे मिश्रण में हमने देखा कि उसके घटकों का ही वो गुणधर्म प्रदर्शित करता है, इसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता। और भौतिक परिवर्तन वे सारे परिवर्तन है जिसको हम साधारण भौतिक विधियों के द्वारा अलग भी कर सकते हैं। जबकि रासायनिक परिवर्तन में आपका जो है नया पदार्थ बनता है और उनके जो नया पदार्थ बनता है उसका गुण जो है उसके घटकों के गुणधर्म से भिन्न देखने को मिलता है। जंग लगना भी एक रासायनिक प्रक्रिया हो जाए, और ये जो है यशद लेपन, इसको गैल्वेनाइजेशन कहते हैं, जो लोहे को जंग लगाने से बचाने के लिए हम करते हैं। तो ये सब जो है एक तरीके से रासायनिक प्रक्रिया। ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब आ जाएगा। दूध क्या है? अभी जस्ट मैंने आपको बताया, दूध जो है पायस है, ये ऑप्शन आपको याद रखना है। दूध एक पाना पानी आधारित तरल पदार्थ है, इसके अंदर बटर फैट, ग्लूब्यू ग्लोब्यूल्स का एक पायस या कोलाइड है जिसमें खनिजों के साथ साथ भंग, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन समुच्चय होते हैं। इतना डिटेलिंग याद रखने की जरूरत नहीं है, सिंपली आप याद रख लेना कि दूध जो है एक तरीके का पायस है। अगला है, शुद्धिकरण की प्रक्रिया में गंदे पानी का उपचार फिटकरी से करते हैं। ये जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है? तो मैंने आपको बताया था ये प्रक्रिया स्कंदीकरण या फिर स्कंदन कहलाता है। अब स्कंदन क्या है? जब कोलाइडी विलयन में किसी विद्युत अपघट्य की अल्प मात्रा मिलाई जाती है तो इसके कणों का आवेश नष्ट हो जाता है, जिससे कोलाइडी कण आपस में मिलकर बड़े हो जाते हैं तथा अवक्षेप के रूप में नीचे बैठ जाते हैं। कोलाइडी विलयन की इस प्रकार अवक्षेपित हो जाने की जो क्रिया है उसको स्कंदन कहते हैं। जैसे कि ये पानी है, है ना, अब ये पानी है, इसमें हम, इसमें कोई गंदा कण है और इसमें हम फिटकरी डालते हैं तो ये जो कण है आपस में मिलकर बड़ा हो जाएगा, नीचे बैठ जाएगा, इसको हम अलग से आ, आसानी से अवक्षेपित कर सकते हैं। तो यही क्रिया स्कंदन कहलाता है। अगला है, पानी में लटके हुए कोलाइडी कण किस प्रक्रिया द्वारा हटाए जाते हैं? तो इस प्रक्रिया का नाम है स्कंदन। ठीक है, क्वेश्चन आपको ऐसे घुमा घुमा कर पूछा जा सकता है, इसलिए सेम क्वेश्चन को भी मैंने दो तरीके से आपको यहाँ पे बता दिया। अगला है, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था क्या कहलाती है? तो हमने पढ़ा था कि एक तो आपका ठोस हो गया, दूसरा द्रव हो गया, तीसरा गैस हो गया। तो सामान्यतः पदार्थ के तीन अवस्थाओं के बारे में ही हम पढ़ते हैं, लेकिन अगर गैस को गर्म किया जाए <clears throat> और उसका आयनीकरण किया जाए तो प्लाज्मा अवस्था भी हमको प्राप्त होता है, जिसको हम पदार्थ की चौथी अवस्था कहते हैं। अगला है, भारी जल से क्या अभिप्राय है? तो वह जल जो भारी उद्योग में प्रयोग किया जाता है, ऐसा कुछ है नहीं। विवादित जल, वह जल जिसमें अधिकतम घनत्व होता है उसको हम भारी जल कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन याद रखेंगे, जिस जल का घनत्व ज़्यादा होता है उसी को ही हम भारी जल कहते हैं। अगला, मिश्रण नहीं है, तो देखिए वायु में क्या है, बहुत सारे ऑक्सीजन है, आपका नाइट्रोजन है, बहुत सारे गैस जो है मिक्सचर उसका रहता है, इसलिए वायु को हम मिश्रण ही मानते हैं। एलपीजी में भी आपका जो है प्रोपेन और ब्यूटेन होता है, तो ये भी आपका मिश्रण ही है। आपका गैसोलीन भी मिश्रण ही है। आसुत जल जो बारिश का जो पानी होता है वो मिश्रण नहीं है। ठीक है, वैसे पा, पानी का फॉर्मूला भी आपका एच टू ओ होता है, तो आप ऐसे देखेंगे तो एच टू ओ तो आपका यौगिक ही होता है, और जो बारिश का पानी होता है वो बहुत शुद्ध माना जाता है, इसलिए वो मिश्रण नहीं है। अगला है वायु क्या है, तो वायु जो है अभी जस्ट मैंने आपको बताया, वायु जो है आपका एक तरीके से मिश्रण में ही आ जाएगा, क्योंकि वायु में बहुत सारे हवा रह, हवा में क्या अलग अलग गैस रहते हैं, एयर में आपका ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन है, तो अलग अलग कार्बन डाइऑक्साइड है, अलग अलग गैस होते हैं, इसलिए हवा क्या है आपका एक तरीके से मिश्रण ही आएगा। अगला है मामूली कट जाने पर, इसको करेक्टली कट जाने पर फिटकरी रक्त स्राव को रोक देता है, इसका कारण क्या है? तो फिटकरी वाला जब भी कोई क्वेश्चन आएगा तो आप स्कंदन याद रख लेना, ठीक है, इसका आंसर भी स्कंदन ही आ जाएगा। निम्न में से कौन धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है? कुचालक मतलब विद्युत और मतलब विद्युत का उसमें चालक चालन नहीं होता, तो इसमें हम देखेंगे कॉपर जो है ये तो विद्युत का अच्छा चालक होता है, टिन भी और निकल भी ये विद्युत का चालक है, जो लेड है ये विद्युत का चालक नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब आ जाएगा। अगला है क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग जो है किस तरीके से किया जाता है, कब किया जाता है? तो जब एक मिश्रण से पदार्थों को अलग करना होता है तब क्रोमेटोग्राफी तकनीक का उपयोग किया जाता है। ठीक है, क्रोमेटोग्राफी क्या है? यह एक ऐसी विधि है जिसका प्रयोग उन विलेय पदार्थों को पृथक करने में होता है जो एक ही प्रकार के विलायक में घुले होते हैं। जैसे अगर आप पानी में कलर मिला देंगे, आप पानी और कलर को अलग अलग करना है तो आप क्रोमेटोग्राफी तकनीक का उपयोग करेंगे। ठीक है, तो इस तकनीक को कहा जाता है क्रोमेटोग्राफी। एक मिश्रण से पदार्थों को अलग करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सामान्य ताप पर द्रव है? तो सामान्य ताप पर द्रव जो थर्मामीटर में पारा डालते हैं ना, मरकरी, वो सामान्य ताप पर द्रव ही होता है। इसका जो है एच जी फॉर्मूला है मरकरी। अगला है, विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कण से मिलकर बना होता है और इसी को हम परमाणु कहते हैं। ये कथन सबसे पहले किसने कहा था? तो ये कथन जिसको परमाणुवाद भी कहा जाता है, कनाद ने सबसे पहले कहा, कहा था इसके बारे में। तो इसका सही जवाब आ जाएगा कनाद। निम्न में से कौन ना तो तत्व है ना ही यौगिक? तो जल जो है एच टू ओ ये आपका यौगिक है। पारा जो है ये तो आपका तत्व आ जाएगा। सोडियम क्लोराइड NaCl ये आपका यौगिक आ जाएगा। वायु जो है ये मिश्रण है, मैंने आपको वायु के बारे में कई बार बताया, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। अगला है, समुद्री जल को किस प्रक्रिया के द्वारा शुद्ध किया जाता है? तो नॉर्मली समुद्री जल को वाष्पीकरण के द्वारा शुद्ध किया जाता है। इसमें वाष्पीकरण का ऑप्शन नहीं दिया है तो आप आसन आसवन भी ले सकते हैं। ठीक है, आसवन विधि या फिर वाष्पीकरण विधि द्वारा समुद्री जल को शुद्ध किया जाता है। तो वाष्पीकरण क्या होता है? वाष्पीकरण क्या होता है? जब एक मिश्रण के दो पदार्थों में से एक पदार्थ का वाष्पीकरण हो जाता है, मतलब उसको गर्म करके जब हम पदार्थों को अलग अलग करते हैं तो वो वाष्पीकरण कहलाता है। इस विधि का उपयोग बड़े पैमाने में समुद्र तथा झील के पानी से नमक को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। और इसी तरीके से आप जैसे देखेंगे तो मिश्रण को अलग करने की अलग-अलग विधियों के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। दूसरा है आपका अपकेंद्रीकरण। तो जब किसी पदार्थ को तेजी से घुमाया जाता है और अधिक घनत्व वाले जो भारी कण है वो नीचे तरफ बैठ जाते हैं तो इसको कहा जाता है अपकेंद्रीकरण। ठीक है, अगला है आपका एक पृथक्करण कीप। इसके द्वारा दो अघुलनशील द्रवों को आसानी से पृथक्करण कीप के द्वारा अलग किया जा सकता है अगर वो अघुलनशील है तो। अगला है ऊर्ध्वपातन विधि। तो ऊर्ध्वपातन विधि दो पदार्थों में से एक पदार्थ ऊर्ध्वपातित हो जाता है और उसको अलग किया जा सकता है, जैसे कि कपूर जो है वो उसका ऊर्ध्वपातन हो जाता है। फिर आपका क्रोमेटोग्राफी। तो क्रोमेटोग्राफी में हमने देखा था <clears throat> कि मिश्रण को अलग करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो किसी मिश्रण में रंगीन यौगिक रंजित कणों को पृथक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। किसी सोखने वाले फिल्टर पेपर की सहायता से जब पानी या किसी भी विलयन के कण ऊपर की ओर दो अलग-अलग रंग के साथ जाते हैं तो क्रोमेटोग्राफी पेपर द्वारा दोनों पृथक हो जाते हैं। तो इतना डिटेल याद रखने की जरूरत नहीं, सिंपली आप याद रखेंगे कि क्रोमेटोग्राफी एक विधि है जिसके द्वारा मिश्रण को अलग किया जाता है। फिर आपका आसवन विधि, दो या दो से अधिक घुलनशील द्रवों को अलग करने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है जब संघटकों के बीच एक का क्वथनांक दूसरे से कम होता है, अर्थात एक का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो ज़्यादा है या फिर कम है, तो गर्म करके जिसका जो बॉइलिंग पॉइंट या फिर क्वथनांक जो है कम रहेगा वो आपका पहले वो उड़ जाएगा, उसके बाद बाद में दूसरा उड़ेगा। इस हिसाब से जो आसवन विधि है ये भी आपका मिश्रण को अलग करने का काम आता है। बस कंडीशन ये होना चाहिए कि अलग अलग क्वथनांक होना चाहिए।
अगला है, एक कार्बनिक यौगिक की शुद्धता किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो शुद्धता निर्धारित की जाती है गलनांक से। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। एक कार्बनिक यौगिक की शुद्धता गलनांक द्वारा निर्धारित की जाती है। प्राकृतिक स्रोत से निष्कर्षित, निष्कर्षण के बाद कार्बनिक यौगिक का शुद्धिकरण एक जटिल प्रक्रिया है। शुद्धिकरण मुख्यतः यौगिक की प्रकृति और उसमें उपस्थित अशुद्धियों पर निर्भर करता है। कार्बनिक यौगिक की शुद्धता की जाँच करने का एक आसान तरीका यह है कि उन्हें या तो पिघलाया जाए या फिर उबाला जाए, क्योंकि उनमें तीव्र क्वथनांक और गलनांक होता है। इसलिए यौगिक की जो शुद्धता किसके द्वारा किया जाता है? गलनांक के द्वारा किया जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अगला है, मृदा क्या है? तो मृदा भी एक तरीके का मिश्रण ही है। मृदा में आपका कार्बनिक पदार्थ होता है, खनिज होते हैं, गैस, तरल पदार्थ और जीवों का मिश्रण है। और ये बहुत सारे जीवों के लिए आवश्यक है मृदा। मृदा जो है एक मिश्रण है, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे तो दो या दो से अधिक तत्व, यौगिक, ये सब कुछ होता है। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है कि मृदा, मृदा क्या है, तो मृदा जो है एक मिश्रण है। अगला है, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? तो बर्फ का जो पिघलना है ये भौतिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन आप कैसे याद रखेंगे? जो बिना किसी दिक्कत के या फिर प्राकृतिक तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपको कोई रासायनिक परिवर्तन देखने को नहीं मिलता, कोई रासायनिक प्रोसेस देखने को नहीं मिलता, वो परिवर्तन होता है आपका भौतिक परिवर्तन। जैसे भौतिक परिवर्तन का एक और अच्छा आप आइडिया लगा सकते हैं कि भौतिक परिवर्तन से जो भी चीज़ बनता है उसका जो है वो आप प्रोसेस उसका रिवर्सिबल रहता है। मतलब जैसे कि अगर आप देखेंगे कि बर्फ़ पिघल कर पानी बन गया तो पानी को फिर से जमाएंगे तो वो बर्फ़ बन जाएगा, मतलब उस प्रोसेस को आप उल्टा कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे दूध से दही बनेगा तो दही से वापस दूध नहीं बन पाएगा, ये आपका केमिकल प्रोसेस है। फलों का पकना, फल अगर पक गया तो फिर से वो कच्चा नहीं होगा, उल्टा उसका नहीं हो पाएगा, है ना। तो ये सब जो है आपका केमिकल प्रोसेस है, रासायनिक प्रोसेस है। बर्फ़ का पिघलना जो है आपका भौतिक परिवर्तन के अंतर्गत आता है। अगला है बर्फ का गलनांक जो है वो क्या है? तो बर्फ का जो गलनांक होता है वो 273 केल्विन, यहाँ पे केल्विन में पूछा गया है तो आप केल्विन में याद रख लेंगे, ठीक है। बर्फ का गलनांक 273 केल्विन होता है और अगर आप सेल्सियस में निकालेंगे तो केल्विन जो है अगर सेल्सियस में देखेंगे तो क्या होता है, जीरो डिग्री को हम 273 केल्विन मानते हैं। अगला है एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस किसका मिश्रण है? तो ये प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण है, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब आ जाएगा। फ़ारेनहाइट में पानी का क्वथनांक क्या है? तो फ़ारेनहाइट में पानी का क्वथनांक होता है आपका दो सौ बारह फ़ारेनहाइट, ठीक है। तो आप एक फॉर्मूला याद रखेंगे, ये F minus thirty two upon one eighty equal to C hundred equal to K minus two seventy three बटा सौ, ठीक है। तो ये आपका जो फॉर्मूला है इसमें एफ है फ़ारेनहाइट, सी है आपका सेल्सियस और के है आपका केल्विन। आप जब भी आपको कोई किसी को फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करना है, सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करना है या फिर केल्विन को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है, ये आपका काम आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे आपको फ़ारेनहाइट में पानी का क्वथनांक पूछा है तो आपको अगर क्वथनांक याद होगा पानी का, ठीक है, सेल्सियस में, तो उसको फ़ारेनहाइट में कैसे कन्वर्ट करें, ये सब चीज़ यहाँ पे आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है कि पानी का क्वथनांक होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। अब इसमें पूछा गया फ़ारेनहाइट में, तो ये जो फॉर्मूला है F minus thirty two upon one eighty equal to C hundred. अब आपको हंड्रेड डिग्री को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे सेल्सियस की वैल्यू क्या है हंड्रेड, तो ये, ये कट जाएगा, ठीक है, यहाँ पे वन आ जाएगा। आप यहाँ पे एफ इक्वल टू सीधा ये वन एट्टी इधर आ जाएगा, प्लस थर्टी टू हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जोड़ेंगे वन एट्टी प्लस थर्टी टू कितना आ जाएगा, दो सौ बारह फ़ारेनहाइट, ठीक है। तो इस तरीके से आप फ़ारेनहाइट में वैल्यू निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है? तो पानी में चीनी का घुलना ये भौतिक परिवर्तन है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि आप जिसको अलग-अलग कर पाएंगे सामान्यतः या फिर जिसका प्रोसेस रिवर्सिबल होता है उसको याद रख लेना कि वो भौतिक परिवर्तन है, ठीक है। बर्फ का पिघलना भी भौतिक परिवर्तन है और क्रिस्टलीकरण भी एक भौतिक परिवर्तन ही है। दूध का खट्टा होना ये है आपका रासायनिक परिवर्तन। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब आ जाएगा। रासायनिक परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन क्या होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं। रासायनिक परिवर्तन में रासायनिक परिवर्तन में नए पदार्थ का निर्माण होता है और जो नया पदार्थ बनता है वो उसका जो गुणधर्म होता है उसके घटकों से भिन्न नहीं होता है। अधिकांश रासायनिक परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होते हैं, मतलब इर्रिवर्सिबल प्रोसेस होता है, एक बार बन गया तो वापस उसके घटकों में वो नहीं बनता। रासायनिक परिवर्तन उत्पाद उन्मुख होते हैं, रासायनिक परिवर्तन द्रव्यमान के संरक्षण के नियम का पालन करते हैं। तो ये सब जो है रासायनिक परिवर्तन के गुणधर्म हो गया। भौतिक परिवर्तन उत्क्रमणीय होते हैं, ठीक है। जैसे कि आ, मैंने आपको बताया था कि बर्फ जो है ये पिघल कर बन गया द्रव या फिर पानी। अब इसको अगर जमाएंगे द्रव तो वापस ये बर्फ बन जाएगा। इस प्रोसेस को कहते हैं उत्क्रमणीय प्रोसेस। भौतिक परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता, ठीक है। भौतिक परिवर्तन में जो पदार्थ बनता है वो अपने घटकों का ही गुणधर्म प्रदर्शित करता है और भौतिक परिवर्तन में पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन शामिल है, ठीक है। तो ये सारे भौतिक परिवर्तन रासायनिक परिवर्तन मैंने थ्योरी में भी आपको बता दिया है कि क्या चीज़ ये सब होता है। अगला है कणों के नाम बताएं जो पदार्थ को बनाता है। तो पदार्थ के सबसे सूक्ष्मतम कण या फिर सबसे जो छोटा कण है उसको हम कहते हैं परमाणु। पदार्थ में के कणों में निम्नलिखित विशेषता है, तो वे लगातार स्थानांतरित होते हैं, वे एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ये दोनों ऑप्शन सही हैं, और वे बहुत छोटे हैं, तो उपरोक्त सभी जो है ये सही जवाब आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ठोस का गुण है? तो अब देखेंगे ठोस का गुण क्या है। ठोस को संकुचित किया जा सकता है क्या? तो मतलब ठोस को हम आसानी से प्रेस कर सकते हैं क्या, दबा सकते हैं क्या? नहीं। ठोस का घनत्व जो है वो ज़्यादा होता है क्योंकि उसके कण एकदम पास पास चिपके हुए होते हैं ना, तो यहाँ पे घनत्व जो है कम होता है, ये ऑप्शन भी नहीं आएगा। और इंटरमॉलिक्यूलर बल कम होता है, जबकि ठोस के जो कणों के मध्य जो आकर्षण बल है ना वो ज़्यादा होता है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे निश्चित आकार होता है, ठोस का एक निश्चित आकार होता है, ये ऑप्शन सही है, ठीक है। जैसे द्रव का कोई निश्चित आकार नहीं होता, जिस बर्तन में आप रखेंगे उस हिसाब से वो ढल जाता है। गैस का भी कोई निश्चित आकार नहीं होता, लेकिन ठोस का एक निश्चित आकार होता है। ऑप्शन नंबर बी सही जवाब। अगला है, शुष्कता के लिए वाष्पीकरण की तुलना में क्रिस्टलीकरण एक बेहतर तकनीक क्यों है? क्योंकि इससे अशुद्धियां जो है वो हट जाती है, इसलिए क्रिस्टलीकरण बेहतर है। अगला है, किस तंत्र के द्वारा अमिश्रणीय तरल का मिश्रण अलग किया जा सकता है? तो यहाँ पे आप देखेंगे पृथक करने की द्वारा, है ना। हमने जब मिश्रण के जो है उसको अलग अलग करने की विधियां पढ़ी थी, उसमें वाष्पीकरण, आसवन विधि, तो एक पृथक्करण की जो किया पढ़ा था वही वाला यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। किस तकनीक से समुद्र के पानी से नमक प्राप्त होता है? वाष्पीकरण के द्वारा समुद्र के पानी से नमक हम निकाल सकते हैं।
अगला है, तकनीक का नाम बताएँ जो दो या दो से अधिक घुलनशील ठोस को अलग करने में इस्तेमाल होती है, जो बहुत ही कम मात्रा में घोल में मौजूद होती है, तो इसको हम कहते हैं क्रोमेटोग्राफी तकनीक। ये सब मैंने आपको बता दिया कि क्या तकनीक होता है सब चीज़, ठीक है। एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो एक ही प्रकार का परमाणु मिलता है प्राकृतिक तत्व में। मिश्रण तो आपका क्या हो जाता है, दो या दो से अधिक जब पदार्थ मिलते हैं तो। खनिज यौगिक क्या होता है, इसमें एक से अधिक अलग तत्व मिलेंगे, ठीक है, और तत्व में ही एक ही प्रकार की आपको परमाणु देखने को मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। अगला है, दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से क्या बनता है? तो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में अगर मिलाएँगे तो बनेगा मिश्रण, ठीक है। यौगिक क्या बनता है, दो या दो से अधिक तत्वों से बनता है और एक निश्चित अनुपात में मिलकर बनता है। जैसे एच टू ओ है तो एच टू ओ में आप देखेंगे हाइड्रोजन दो है, ऑक्सीजन एक है, दो अनुपात एक, तो एक निश्चित अनुपात में आप क्या बना सकते हैं, यौगिक बना सकते हैं, लेकिन मिश्रण के लिए ऐसा कोई निश्चित अनुपात नहीं होता। अगला है, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु के गुण पाए जाते हैं। तो देखिए धातु और अधातु के द्वारा अलावा एक उपधातु भी होता है। क्या होता है? उपधातु। उपधातु में क्या है, धातु के भी गुण पाए जाते हैं और अधातु के भी गुण पाए जाते हैं। और उपधातु जो है वो अगर आधुनिक आवर्त सारणी में देखेंगे तो इसकी संख्या कम है, लगभग सात है। और जो ये उपधातु होता है वो धातु और अधातु दोनों का गुण प्रदर्शित करता है, इसलिए इसको उपधातु कहते हैं। अगला है, किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? तो अगर आप देखेंगे तो ग्रेफाइट जो है ये अधातु है, मतलब धातु नहीं है, फिर भी इसमें चमक पाई जाती है। आयोडीन में भी चमक पाई जाती है। ग्रेफाइट एक ऐसा है जो अधातु है और इसमें ये विद्युत का सुचालक भी है, जबकि ज़्यादातर अधातु जो होता है वो विद्युत का कुचालक होता है। तो ग्रेफाइट अपवाद है, ये चमकता भी है और ये विद्युत का सुचालक भी है। और आयोडीन भी आप देखेंगे तो ये भी चमकता है। तो उपरोक्त दोनों इसका सही जवाब आ जाएगा। अगला है, निम्न में से कौन सी उपधातु है? तो आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ, ये सब उपधातु है, ठीक है। टोटल सात उपधातु मैंने कल की क्लास में आपको बताया था। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी शीतल पेय में शामिल किया जाता है? तो मैंने आपको बताया ही था थोड़ी देर पहले, कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस जो कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है, है ना, शुष्क बर्फ जिसको हम कहते हैं, इसी को शीतल पेय में शामिल किया जाता है। अगला है, उन कणों का नाम बताएँ जो पदार्थ बनाते हैं। तो पदार्थ किससे बनता है? परमाणु से बनता है। पदार्थ का सूक्ष्मतम कण परमाणु कहता है। जब एक लीटर जल को चार डिग्री सेल्सियस से जीरो डिग्री तक ठंडा किया जा रहा है, मतलब उसको बर्फ बनाया जा रहा है एक तरीके से आप देखेंगे तो, है ना, ठंडा करेंगे तो क्या बनेगा, बर्फ बनेगा। तो इसका आयतन क्या होगा? ऑप्शन है पहले घटता है फिर बढ़ता है, समान रहता है, बढ़ता है या फिर घटता है। देखिए पानी का एक क्वालिटी है कि जब आप उसको ठंडा करेंगे तो उसका जो आयतन है वो बढ़ता है, जबकि पानी के अलावा बाकी जितने भी चीज़ों को आप देखेंगे, मेटल को भी देखेंगे, जैसे लोहा को आप क्या करेंगे, गर्म करेंगे तो उसका आयतन बढ़ेगा। लेकिन पानी उल्टा होता है, पानी को अगर आप ठंडा करेंगे तो इसका आयतन बढ़ता है। और इसके साथ साथ आप याद रखेंगे कि जैसे कि ठोस का जो है घनत्व ज़्यादा रहता है, लेकिन बर्फ़ ऐसा है कि पानी के कंपेयर में, द्रव के कंपेयर में बर्फ़ का जो घनत्व है वो कम रहता है, इसलिए बर्फ़ जो है पानी के ऊपर तैरता है, क्योंकि उसका जो घनत्व है वो द्रव से कम रहता है। और जब ये ठंडा होता है, पानी बर्फ़ बन जाता है, तो इसका आयतन जो है वो बढ़ता है। तो ये जो पानी का विशेष गुण है ये जलीय जीवों के लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि ठंड के दिन में अगर बर्फ़ नीचे आ जाएगा तो जलीय जीव मर जाएंगे, ठंडा पानी नीचे रहेगा तो जलीय जीव मर जाएंगे, है ना। तो ये अलग विशेषता हमको देखने को मिलता है जल में। ठोस अवस्था से गैसीय अवस्था में परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? तो ठोस अवस्था से सीधा बन गया गैस, जैसे कि आपका कपूर उड़ जाता है, इसको हम क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन कहते हैं। तो आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और आपने अपना हमारा मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो इसको डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हम टेलीग्राम पे हैं, फेसबुक में हैं, ये सब जगह आप हमें फॉलो जरूर कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पर भी हम इसको यहाँ पे आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।